तो कैसे हो आप सब? तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल Baseem tech में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे antico के बारे में, रॉयल प्ले का जो antico है टेक्सचर। तो दोस्तों ये देख सकते हो आप मेरे हाथ में जो डब्बा लगा हुआ है, ये पाँच किलो की पैकिंग है रॉयल प्ले के antico के बेस की। तो दोस्तों ये बेस जो है वो वाइट कलर में आता है, ये बेस वाइट कलर में आता। तो देख सकते हो दोस्तों ये हमने एक दीवार है प्लेन, उस पर प्राइमर और पुट्टी करके और प्राइमर करके सैंडिंग करके छोड़ रखा है, इसको बिल्कुल स्मूथ करके छोड़ दिया है, ये देख सकते हो। छोड़ने के बाद आप दोस्तों देख सकते हो हमने इसके ऊपर एक antico बेस की वाइट कलर की पूरे पे हमने इसको अच्छी तरीके से फिलिंग करा है, प्रॉपर अच्छी तरीके से antico बेस की एक फिलिंग करी है। और फिलिंग करते समय आपको दोस्तों ये याद रखना है, फिलिंग कहीं भी उबड़ खाबड़ नहीं रहनी चाहिए और फिलिंग अच्छी तरीके से होनी चाहिए। बढ़िया। उसके बाद दोस्तों देख सकते हो जो antico की फिलिंग है बेस कोट की जो हमने मारा है, उसको अच्छी तरीके से रेगमाल से हमने सैंडिंग करना है। तो दोस्तों जब हम इसको रेगमाल से सैंडिंग करेंगे तो आपने ये देखना है जो फिलिंग में जो दाना है, थोड़ा हल्का हल्का दाना आ जाता है या रफ आ जाता है, वो बिल्कुल इकसार अच्छी तरीके से काट लेना है उसको अच्छी तरीके से, और एक तरफ से रेगमाल लगाना है और गोल हाथ से दोस्तों रेगमाल लगाना है हमने। उसके बाद जब दोस्तों रेगमाल आपका क्लियर हो जाए, फिर आपने antico का बेस लेना है, जो कि मैंने आपको दिखा रखा है, वाइट कलर का हो सकता है ये दोस्तों, आप देख सकते हो। ये लेना है और लेने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है दोस्तों। और ये पैकिंग देख लेनी है, सूखी हुई पैकिंग तो नहीं है दोस्तों, बाजी बार पैकिंग पुरानी होती है, सूखी नहीं आ जाती है। और दोस्तों इसमें बिल्कुल थोड़ा सा हमने पानी मिलाना है, जो कि इतना पानी मिलाना है आपने ध्यान रखना है कि सिर्फ दूसरी बाल्टी का माल उस बाल्टी से साफ़ कर लो, और बस ज़्यादा पानी नहीं, पाँच किलो माल में सौ ग्राम पानी मिलाना है हमने, सिर्फ सौ ग्राम पानी मिलाना है हमने पाँच किलो माल में। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो हमने दो बाल्टियों का माल एक बाल्टी में करा है और उसमें करीबन सौ ग्राम पानी हमने इसमें डाला है, सौ से दो सौ ग्राम।
<clears throat> तो दोस्तों देखो इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। ये देख सकते हो आप, इसमें कोई रोडी नहीं होती है और ये बहुत ही बढ़िया माल है। ये देख सकते हो आप, और इसको बढ़िया अच्छी तरीके से हमने मिक्स करना है। और देखो मिक्स करते समय दोस्तों कहीं पे पानी वो ना रहे। मिक्स करने के इसको बाद एक हमने सी स्पंज आता है वो लेना है और उसको माल में लगा के antico का पैटर्न निकालना है। जो कि दोस्तों ये पैटर्न देखो निकालते हुए हम दिखाए जा रहे हैं, antico का ये पैटर्न है, आप देख सकते हो। ये स्पॉन्ज आती है अपनी सी स्पॉन्ज, इससे ये बनता है जिसका नाम रिको है। ये देखो दोस्तों आप देख सकते हो इस पैटर्न का नाम रिको है। तो दोस्तों इसे आपको ये देख लेना है, स्पॉन्ज से एक ही बराबर मटेरियल छूटना चाहिए, ठीक है दोस्तों। और इसमें बीच में कहीं कहीं आपको ज़्यादा मटेरियल छोड़ना पड़ेगा पैटर्न के लिए। जो हमारा पैटर्न है रिको, वो जिससे कि बढ़िया और अच्छा दिखे आपको। तो दोस्तों आप देख सकते हो कहीं पे हमने ज़्यादा कहीं पे कम छोड़ा है। और दोस्तों ऐसे ही कम ज़्यादा करके छोड़ना है मटेरियल। तो दोस्तों स्पंज से जो हमने मटेरियल छोड़ना है, तो दोस्तों याद रखना है कि मटेरियल बिल्कुल एक ही एक ही साइड से और एक ही तरीके से छूटे, ना कि अलग-अलग पैटर्न नहीं दी। तो दोस्तों अलग-अलग पैटर्न नहीं दिखे। उसके बाद दोस्तों जब ये antico थोड़ी देर सूख जाए डिज़ाइन, तो उसके बाद हमने ट्रॉबल लेनी है और उससे थोड़ा-थोड़ा हल्का-हल्का इसको दबाना है और दबाने के बाद थोड़ा-थोड़ा खींचना है। तो दोस्तों ये खींचने से थोड़ा-थोड़ा प्लेन हो जाएगा। थोड़ी देर सूखने के बाद दोस्तों खींचना है और इसको ज़्यादा नहीं खींचना है, थोड़ा खींचना है। तो दोस्तों देख सकते हो आप, थोड़ा सा खींचने के बाद आपको ये डिज़ाइन, रिको डिज़ाइन निकलता दिख रहा होगा दोस्तों। ये देखो दोस्तों देख सकते हो आप, इसको जब हम थोड़ा-थोड़ा दबा रहे हैं ट्रॉबल से तो ये अपने डिज़ाइन में आ रहा है। थोड़ा सा थोड़ा सा दबाना है दोस्तों, आप देख सकते हो ये ट्रॉबल से दबाते हुए दिखाए जा रहे हैं। तो दोस्तों जबकि हम इसको थोड़ा थोड़ा दबाएंगे और ट्रॉबल को एक बात ध्यान में रखना है, ट्रॉबल को आपने पूरी अच्छी तरीके से साफ कर ले को अच्छी तरीके से साफ कर लेना है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हो ये हमारी पूरी वॉल का डिज़ाइन बन चुका है, जो रिको पैटर्न है वो रिको पैटर्न। तो दोस्तों ये वाइट कलर में देख सकते हो आप, वो पैटर्न आपको नज़र आ रहा होगा।
और इससे दोस्तों थोड़ा सूखने के बाद ये बफिंग कर देते हैं ट्रॉवल से तो ये ऐसा दिखने लगता है। देख सकते हो दोस्तों ये इस प्रकार का दिखने। उसके बाद दोस्तों ये जब डिज़ाइन सूख जाए तो दोस्तों हमने एक रेगमाल लेना है, घिसा हुआ रेगमाल लेना है अस्सी नंबर का। और इसके ऊपर अच्छी तरीके से हमने बॉल्स के ऊपर रेगमाल से सैंडिंग करनी है। तो दोस्तों देख सकते हो हम डिज़ाइन के ऊपर हल्के हाथ से जो दाना है, जो रफ है, वो साफ़ करने के लिए इस पर हम रेगमाल लगा रहे हैं, देख सकते हो आप। पूरी बॉल पे हम रेगमाल लगा रहे हैं अच्छी तरीके से, जो भी मिट, जो दाना है और जो रफ है वो सारा इस पे से हटाना है। दोस्तों तो पूरी बॉल पे डिज़ाइन पे रेगमाल लगाने के, देख सकते हो रेगमाल लगाने के बाद हमने जबकि रेगमाल पूरा हो जाए हमारा, उसके बाद हमने इस दीवार को झाड़ लेना है कपड़े से या किसी चीज़ से झाड़ लेना है दीवार को। झाड़ने के बाद फिर दोस्तों आती है हमारी antico टॉप कोट के लगाने की बारी। तो दोस्तों टॉप कोट जो है इसमें 200 ग्राम हमने पानी मिलाना है एक लीटर में और अच्छी तरीके से साफ़ करके और अच्छी तरीके से दोस्तों मिक्स करके इसको हमने इसके ऊपर एप्लीकेशन लगा देना है। तो दोस्तों पहले बुरुश से इसके जो कोने हैं, कच कोने झाड़ने हैं बढ़िया करके, और उसके बाद कच कोनों में माल लगा के इसको जो कि ऊपर की वो है उसको बुरुश से बढ़िया तरीके से भर लेना है, ताकि दोस्तों वहाँ पे ट्रोबल नहीं पहुँचती है। तो ट्रोबल अगर नहीं पहुँचेगी तो वहाँ पे डिज़ाइन में जब हम मारेंगे तो थोड़ी सी कमी नज़र आएगी। तो दोस्तों कमी नज़र आएगी तो बॉल ज़ाहिर सी बात है ख़राब लगेगी। तो दोस्तों देख सकते हो हमने पहले ही इसको ब्रश से थोड़ा थोड़ा लगा लिया है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो हमने ट्रॉबल और स्क्रैपर की सहायता से, ट्रॉबल और स्क्रैपर से देख सकते हो हमने इस पे एप्लीकेशन यानी कि टॉप कोट लगाना चालू कर दिया है। तो दोस्तों टॉप कोट लगाते समय हमें ये ध्यान रखना है कि दोस्तों बहुत से लोग टॉप कोट लगाते हैं तो उनकी गुरमाला का निशान आ जाता है। तो दोस्तों इसमें गुरमाला खड़ा नहीं बल्कि मटेरियल चढ़ाते समय पट गुरमाला चलाना है हमने थोड़ा। तो दोस्तों जबकि हम पट्ट गुरमाला चलाएंगे तो हमारे ना तो गुरमाला के निशान आएंगे और ना ही हमारा कहीं पे जोंड दिखेगा आपको।
तो दोस्तों ये देख सकते हो आप जो हम मटेरियल चढ़ा रहे हैं। तो देखो दोस्तों जैसे हमारा डिज़ाइन है उसी हिसाब से हमने उसमें गुरमाला चलाई है। तो दोस्तों ये देखो कितना प्यारा डिज़ाइन निकल के आ रहा है, आप देख सकते हो दोस्तों। ये आधी बॉल हमारी हो चुकी है, देख सकते हो दोस्तों ये कितना प्यारा डिज़ाइन निकल के आ रहा है।
तो दोस्तों देख सकते हो ये पूरी बॉल्स तैयार हो गई है। और देखो दोस्तों ये कितना प्यारा antico रिको पैटर्न बना है। दोस्तों आप देख सकते हो पूरी बॉल्स को, ये देख सकते हो दोस्तों पूरी बॉल्स हमने तैयार कर दी है। ये देखो दोस्तों ये पैटर्न का नाम है इसका रिको, और ये पूरी बॉल तैयार हो चुकी है, देख सकते हो दोस्तों आप। तो दोस्तों ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को share, subscribe and like and comment करें। तो दोस्तों बने रहिए आप अपने यूट्यूब चैनल Baseem tech के साथ।